Good evening class. चलिए आज हम लोग अपनी फोर्थ पोएम स्टार्ट करेंगे, A Thing of Beauty, written by John Keats. John Keats जो है जनरली वो एक रोमांटिक पोएट माने जाते हैं और जो है उन्होंने कई सारी जो उनकी रचनाएं हैं वो इसी पोएटिक रोमांस के ऊपर ही लिखते हैं। तो जो थिंग ऑफ ब्यूटी है ये भी कहीं ना कहीं उसी का ही एक एक्सट्रैक्ट है। जनरली जो पोएम है पोएम थी एंडीमियन, और एंडीमियन की पोएम का ये एक एक्सट्रैक्ट है थिंग ऑफ ब्यूटी। ठीक है, बिफोर you read में देखिए, what pleasure does a beautiful thing give us, are beautiful thing worth treasuring. तो कुल मिला के जो है इस पोएम में जो है जॉन कीट्स ने डिफाइन करा है कि एक थिंग ऑफ ब्यूटी होता क्या है। मतलब हम एक थिंग ऑफ ब्यूटी किसको समझते हैं, एक सुंदर चीज़ हम किसको समझते हैं, और हमारे मन में एक भ्रम क्या होता है सुंदर चीज़ को लेके, उसको जो है जॉन कीट्स ने कहीं ना कहीं जो है क्लियर करा है। ठीक है, उससे पहले हम लोग अपनी पोएम पहले वाली एक बार देखते हैं। सबसे पहली पोएम कौन सी थी हमारी, my mother at sixty six, poet का नाम Kamala Das. Second poem an elementary school classroom in a slum, poet का नाम स्टेफन स्पेंडर। कल जो हमने करी थी कीपिंग क्वाइट, पोएट का नाम था पैब्लो नेरुडा। और आज है हमारी a thing of beauty, poet का नाम है जॉन कीट्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये पोएम और पोएट के नाम आपको जो है बड़े अच्छे से याद हो जाने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में जो है एक नंबर के क्वेश्चन में ये आप पूछने लगे हैं। पहले तो कुछ साल पहले अभी बंद हो गया था वाला क्वेश्चन, बट अब जो है पूछने लगते हैं, पूछते हैं ये वाला एक्सट्रैक्ट में जो है name the poem and the poet. ठीक है, चलिए देखिए, a thing of beauty is a joy for ever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. ठीक है, पोएट यहाँ पे क्लियर करते हैं थिंग ऑफ ब्यूटी होता क्या है। पोएट बताते हैं थिंग ऑफ ब्यूटी होता है is a joy for ever and its loveliness increases. यानी वो कहते हैं कि ये क्या है, it's a joy for ever. यानी अगर कोई एक चीज़ जिसको जो आपको एक ब्यूटीफुल थिंग लगती है, थिंग ऑफ ब्यूटी लगती है, आपको एक सुंदर चीज़ लगती है, पर कहते हैं कि वो चीज़ जो है आपको आज अच्छी लगी, कल लगी, परसों, फिर फिर नहीं लगी, फिर कम लगी, फिर और कम, फिर एक दिन ऐसा है कि अब आपका मन ही नहीं करता उस चीज़ की तरफ देखना, या यो आपका मन ही नहीं करता उस चीज़ को जो है उसके पास जाना, तो वो कहता है वो आपके लिए थिंग ऑफ ब्यूटी नहीं होगा। थिंग ऑफ ब्यूटी तो क्या होता है, थिंग ऑफ ब्यूटी तो ऐसा होता है जिसका जॉय फॉर एवर बना रहता है, और क्या होता है जिसकी लवलीनेस हमेशा जो है इंक्रीज होती रहती है, जिसका जॉय फॉर एवर रहता है और जिसकी लवलीनेस हमेशा बढ़ती रहती है, यानी उसके प्रति जो आपका प्यार है वो प्यार आपका हमेशा जो है बढ़ता रहता है, उसको हम बोलते हैं thing of beauty. For example, जैसे आप मान लीजिए आप अपने घर से स्कूल जाते थे और रोज़ रास्ते में जो है एक बहुत सुंदर फूलों का पेड़ हुआ करता था, तो आप क्या करते थे, आप उस सुंदर से फूल को पेड़ के पेड़ को देख के बड़े खुश होते थे, और आप जब भी उस रास्ते से जाते थे तो आपका बड़ा मन करता था उस पेड़ को देखने का। ठीक है, तो अब क्या हुआ, अब एक दिन जो है वो पेड़ जो है वहाँ से काट दिया गया। जब आप वहाँ से गए तो आपने देखा पेड़ तो कट गया, बट आज भी अब जब भी आप उस रास्ते से जाते हैं तो आपके मन में क्या आता है कि यहाँ पर एक बहुत अच्छा फूलों का पेड़ हुआ करता था। तो वो फूलों का पेड़ क्या हुआ? फूलों का पेड़ थिंग ऑफ ब्यूटी हुआ। क्यों? क्योंकि उसका जॉय फॉर एवर के लिए आपके पास है, चाहे वो आज आपके पास नहीं भी है तब भी उसका जॉय जो है आपके पास ही है। ठीक है, so its loveliness increases and it will never pass into nothingness. और वो कभी भी क्या नहीं होता, वो कभी भी ज़ीरो नहीं होता। कौन ज़ीरो नहीं होता? थिंग ऑफ ब्यूटी कभी भी ख़त्म नहीं होता। कभी भी नथिंगनेस में पास होने का मतलब ज़ीरो नहीं होता। आप चाहे नथिंगनेस के ऊपर जो है ज़ीरो लिख लीजिएगा, that means कभी भी ख़त्म नहीं होता। क्या ख़त्म नहीं होता?